भारती महिला टेनिस टार सानिया मर्जा ने अपने करियर के आखरी में बंडन के मिक्स्ट डबल सेमिफाइनल में हार कर बाहर होनी के बाद गुर्वार को वर्ल्ट के सबसे पुराने ग्रांड स्लाम में बॉल्डन टेनिस टोर्निमेंट को अलविता कह दिया। सानिया ने एक इस्टेग्राम पर एक पोस्ट लिखा जिसमें उन्होंने इस टोर्निमेंट को अलविता कहा है। भारती टेनिस टार सानिया मिर्जा ने विंबल्डन ओपन से बाहर होने के बाद भावुक संदेश लिखा है। सानिया ने पहले ही एलान कर दिया था कि ये उनका आखरी इसके बाद वो टेनिस को अलविता कहे देंगी। विंबल्डन ओपन के सेमिफाइनल में हार के बाद सानिया ने भावुक मेसेज लिखा। सानिया ने इंस्टेग्राम पर अपनी फोटो शेयर करते हुए लिखा। खेल आप से बहुत कुछ लेता है। मानसिक रूप से, श विंबल्डन जीतना मेरी किसमत में नहीं था, लेकिन ये टॉर्नमेंट शानदार रहा। यहाँ पर खेलना और जीत आसल करना 20 साल तक गर्व की बात है। मुझे आपकी याद आएगी जब तक हम दोबारा मिलेंगे। कि वो अपना अंतिम सीजन खेल रही है। हिंगी जो सानिया की जोडी नए यूएस ओपन 2015 और ऑस्ट्रेलिया ओपन 2016 का खिताब जीत कर ग्रांड स्लाम की हिट्रिक लगाई थी। तीन मिश्र त्यूगल ट्रॉफी सही छे ग्रांड स्लाम खिताबों के साथ सानिया मिर्जा भारत की सबसी सफल महिला टेनिस खिलाडी है। उन्होंने इस से पहले महेश भूपती के साथ 2009 और 2012 फ्रेंच ओपन जीता था। सानिया ने ब्राजीलियाई ब्रूनो सोरेस के साथ 2014 यूएस ओपन खिताब भी जीता था। वो 2011, 13 और 15 में क्वार्टर फाइनल तक पहुची थी। उन्होंने विंबल्टन में 2015 में मार्टीना हिंगिस के साथ महिला यूगल खिता था। छे बार की ग्रांड स्लैम विजेता सानिया ने इस साल की शुरू में खोशना की थे कि वो 2022 सत्र के समापन के साथ सन्यास ले लेंगी। आपको बता दे सानिया मिर्जा उन दिग ते रहिए माई स्पोर्ट्स टाइ.